प्रशिक्षत स्टाफ इस्पेशल बच्चों को विपिन थेरेपी के माध्यम से प्रशिक्षित करने का कारे कर रही है इसके रिजल्ट भी काफी अच्छे रहते हैं बच्चों के व्यवहार में काफी परिवर्तन भी आया है संस्थान के निदेशक डॉक्टर रेनू रावत तिवारी ने बताये कि संस्थान में कुशल प्रशिक्षित स्टाफ स्पेशल बच्चों को प्रशिक्षित करने का कारे करती है उसको हम इलाज ना कहके उनका यह कह सकते हैं कि हमें उनके साथ काम करना है उनको सही ट्रैक पे चानलाइज करना है उनकी एनरजी को तो उसको हम थेरेपी के थ्रू कर सकते हैं जिसे कि हम 95% तक इनके अंदर इंदर इंप्रूमेंट आ जाता है क्योंकि वो ही है कि बिमारी नहीं है, कोई दवाई इसका इलाज नहीं है, इसको थेरेपी से, प्यार से हम लोग सही कर सकते हैं. आधन्त Foundation for Autism संस्थान में Occupational Therapy, Behavior Therapy, Speech Therapy के माध्यम से इलाज किया जाता है. संस्थान की निदेशक रेनुरावत तिवारी ने कहा कि इन थेरेपी के साथ ही स्पेशल बच्चों को स्पोर्ट्स, म्यूजिक और डांस का भी प्रशिक्षन दिया जाता है. देखें, ये एक lifelong कह सकते हैं, हमें इनको थेरेपी करानी पड़ती है, पर वो डिपेंड करता है कि बच्चे पे कितनी जल्दी उसके अंदर इंप्रूव्मेंट आ रहा है, जैसे जैसे बच्चे के अंदर इंप्रूव्मेंट आता जाता है, वो नॉर्मल स्कूल में जाने आधन्द फाउंडेशन फॉर आटिजम शेहर में आटिजम केलाज के लिए एक मात्र संस्थान है, स्पेशल बच्चों के आटिजम केलाज के लिए संस्थान को समय समय पर विभिन मंचो पर कई अवार्ड मिल चुके हैं, सीन्यूज के लिए अजए बहादर की रिपोर्ट झाल